वैष्णव जन तो तेने कहिए जे पीड़ पराई जाने रे।
Welcome to my cg exam. आज हम लोग 2 अक्टूबर को छत्तीसगढ़ का करंट अफेयर करेंगे। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपको वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक करिएगा। तो आज आपको पता है, आज हम लोग पूरे भारत नहीं पूरा विश्व गांधी जी की 150वीं जयंती को मना रहा है, सेलिब्रेट कर रहा है। तो इस और आपको ये भी पता है कि आज लाल बहादुर शास्त्री की भी जयंती है और उन्होंने एक स्लोगन दिया था, जय जवान जय किसान। कब दिया था? इंडो पाक वॉर के समय 1965 में जब भारत पाकिस्तान का युद्ध चल रहा था तब उन्होंने यह नारा दिया था। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपना कल के करंट अफेयर से हम स्टार्ट करते हैं। तो कल मैंने एक क्वेश्चन कराया था कि अभी हाल ही में इंडियन एक्सप्रेस द्वारा जारी मोस्ट पावरफुल इंडियन 2019 की में छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल की क्या रैंकिंग है, तो उनका रैंक था फिफ्टी फोर्थ। ये हमने बात किया था कल। कल हमने बात किया था कि छत्तीसगढ़ में वन्य प्राणी सप्ताह कब से कब तक मनाया जाएगा, तो वो 2 अक्टूबर से 8 अक्टूबर तक मनाया जाएगा, ये हमने बात किया था। कल मैंने एक और क्वेश्चन पूछा था कि गड़िया महोत्सव का शुभारंभ कहाँ पर किया गया है, तो वो कांकेर में किया गया है। इसके बाद हम बात किए थे कि स्कूल एजुकेशन क्वालिटी इंडेक्स जिसे हाल ही में नीति आयोग ने जारी किया है, इसमें छत्तीसगढ़ का क्या स्थान है, इसमें छत्तीसगढ़ का थर्टींथ स्थान है। और कल आपसे मैंने एक क्वेश्चन पूछा था कि छत्तीसगढ़ के छत्तीसगढ़ के सूबेदार निम्न में से कौन है, दूसरे सूबेदार निम्न में से कौन है, तो इसका जो सही आंसर है वो है विट्ठल राव दिनकर। आप सभी ने, बहुत लोगों ने कमेंट के माध्यम से आंसर बताया है। इसका सही आंसर है विट्ठल राव सूबे, विट्ठल राव दिनकर। और जो छत्तीसगढ़ के पहले सूबेदार हैं उनका नाम है महिपत राव दिनकर, ये भी आपको याद रखना है। पहले सूबेदार का नाम महिपत राव दिनकर, दूसरे सूबेदार का नाम है विट्ठल राव दिनकर। तो चलिए आज के करंट अफेयर हम स्टार्ट करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने रूट, रूट्स टू रेडियंस नामक पुस्तक का विमोचन किया है, इसके लेखिका का नाम आपको बताना है। तो रूट्स टू रेडियंस जो पुस्तक है इसके लेखिका का नाम है या ऑथर का नाम है निकिता उपाध्याय। निकिता उपाध्याय क्या है? रूट्स टू रेडियंस नामक पुस्तक की लेखिका है। आगे बढ़ते हैं। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने आज अपने यहाँ अपने निवास कार्यालय में भिलाई की फैशन डिजाइनर कुमारी निकिता उपाध्याय द्वारा लिखित पुस्तक रूट्स टू रेडियंस का विमोचन किया। ये जो पुस्तक है वो प्राकृतिक चीजों से स्किन केयर संबंध में इस किताब में बताया गया है, तो ये इतना याद रखिए। आगे बढ़ते हैं। ये स्क्रीन में आपको दिखाई दे रहा है roots of roots to radian radiance.
आगे बढ़ते हैं। अभी हाल ही में मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने शासकीय खरीदी के लिए छत्तीसगढ़ का कौन सा ऑनलाइन पोर्टल लॉन्च किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ई मानक। ई मानक नामक शासकीय ऑनलाइन पोर्टल का लॉन्च किया गया है। तो मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने आज अपने अपने निवास में आयोजित कार्यक्रम में छत्तीसगढ़ का ई मार्केटिंग नेटवर्क ई मानक पोर्टल का नाम है, पोर्टल को लॉन्च किया है। ये जो पोर्टल है इसका नाम याद रखना है। ये पोर्टल से क्या होगा, छत्तीसगढ़ में जो शासकीय खरीदी ऑनलाइन जो होता है उसको इस पोर्टल के माध्यम से किया जाएगा। तो इस जब ये इसको मुख्यमंत्री आज लॉन्च कर रहे थे तो उस समय हमारे वाणिज्यिक एवं उद्योग मंत्री कवासी लखमा जी भी उस वहां पर उप, उप, उपस्थित थे। तो ये आप याद रखिए। आगे बढ़ते हैं। छत्तीसगढ़ की ई मार्केटिंग नेटवर्क पोर्टल का नाम क्या है? अभी हमने बात किया ई मानक, आपको स्क्रीन में यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ये पोर्टल है। और इससे पहले जो छत्तीसगढ़ यूज कर रहा था वो पोर्टल था केंद्र सरकार का जैम पोर्टल। अब इसको छत्तीसगढ़ में यूज नहीं किया जाएगा, अब हम यूज करेंगे ई मानक। इसका नाम याद रखना, एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा। आगे बढ़ते हैं। प्रदेश में रायपुर, राजनांदगांव और दुर्ग जिलों के चयनित 200 प्राथमिक और माध्यमिक शालाओं में निम्न में से कौन सी परियोजनाओं की शुरुआत की जा रही है, जिसके तहत लगभग 800 शिक्षकों और 20,000 विद्यार्थियों को डिजिटल शिक्षण के अवसर सुलभ किए जाएंगे? Which of the following projects are being started in selected 200 primary and secondary school of Raipur, Rajnandgaon and Durg districts of the state, under which digital learning opportunities will be made available to about 800 teachers and 20,000 students. So इस प्रोजेक्ट का जो नाम है उस प्रोजेक्ट का नाम है जिज्ञासा प्रोजेक्ट। इस प्रोजेक्ट का नाम याद रखना है। इस प्रोजेक्ट के तहत रायपुर, राजनांदगांव और दुर्ग जिले के चयनित 200 प्राथमिक और मिडिल माध्यमिक शालाओं को के बच्चों को क्या के बच्चों और शिक्षकों को लगभग 800 शिक्षक और 20,000 स्टूडेंट्स को डिजिटल शिक्षण मतलब डिजिटल से जो भी चीज होता है डिजिटल लर्निंग सिखाया जाएगा। ये आपको याद रखना है। प्रोजेक्ट का नाम याद रखिए, जिज्ञासा प्रोजेक्ट। तो इसको कौन किन्होंने लॉन्च किया है? तो इसको स्कूल एजुकेशन मिनिस्टर ने इसे इनॉग्रेट किया है। प्रोजेक्ट का नाम है Jigyasa knowledge of life, Jigyasa knowledge of life या इसे शॉर्ट बोल सकते हैं जिज्ञासा प्रोजेक्ट, इसे लॉन्च किया गया है। इस प्रोजेक्ट के तहत 800 शिक्षकों और 20,000 स्टूडेंट्स को डिजिटल लर्निंग के माध्यम से डिजिटल एजुकेशन दिया जाएगा। ठीक है, तो ये प्रोजेक्ट को किन के बीच एमओयू हुआ है ये भी आप देख लीजिए। जिज्ञासा प्रोजेक्ट को इम्प्लीमेंट करने के लिए वोडाफोन फाउंडेशन और IPE global centre of education development के बीच क्या हुआ है, एक ओएमयू हुआ है, ठीक है, एमओयू हुआ है, सॉरी एमओयू हुआ है, ये याद रखिए। और वोडाफोन फाउंडेशन जो है एक ऑनलाइन इंटीग्रेटेड प्लेटफॉर्म लेके आएगा जिसका नाम रहेगा गुरुशाला, जो टीचर्स के लिए डिजिटल कंटेंट उपलब्ध कराएगा। ये इतना याद रखिए। तो ये पहले ये पोर्टल का नाम आपको याद रखना है, जिज्ञासा पोर्टल, जिसे रायपुर, राजनांदगांव और दुर्ग जिले में ये परियोजना को शुरुआत किया जा रहा है। ये याद रखिए, एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है, जिज्ञासा पोर्टल, जिज्ञासा परियोजना, ये आप याद रखिए। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसने Russia F one Russia F one grand prix के विजेता बने? तो इसका आंसर है लेविस हैमिल्टन। जो लुइस हैमिल्टन है वो क्या बने, Russia F one grand prix के प्रिक्स के विजेता बने। इसका आयोजन रूस में या फिर रशिया में किया जा रहा था, ये आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, अभी हाल ही में निम्न में से कौन सा सुपरसोनिक मिसाइल का परीक्षण, सफल परीक्षण किया गया है? तो इसका आंसर है ब्रह्मोस। ब्रह्मोस सुपरसोनिक मिसाइल का परीक्षण किया गया है, सफल परीक्षण किया गया है। कहां से किया गया है ये भी एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। तो ये किया गया है ओडिशा के बालासोर जिले के चांदीपुर तट से। ये एग्जाम में ये भी क्वेश्चन आता है कि चांदीपुर कहां पर स्थित है, तो ये उड़ीसा में स्थित है, ये आपको याद रखना है। ब्रह्मोस सुपरसोनिक मिसाइल का परीक्षण बालासोर जिले के चांदीपुर तट से किया गया है, ठीक है। इसका सफल परीक्षण किसने, डीआरडीओ ने किया, ठीक है, ये याद रखना है आपको। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 2 अक्टूबर से 6 अक्टूबर तक मुंबई में निम्न में से कौन सा फिल्म महोत्सव मनाया जाएगा? तो इसका आंसर है गांधी फिल्म महोत्सव। गांधी फिल्म महोत्सव का आयोजन 2 अक्टूबर से 6 अक्टूबर के बीच में मुंबई में किया जाएगा, ये आप याद रखिए। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ राज्य निर्वाचन आयोग ने महात्मा गांधी की 150वीं जयंती के अवसर पर 2 अक्टूबर को राज्य के सभी ग्राम पंचायतों में निम्न में से कौन सा कार्यक्रम का आयोजन करने का निर्देश दिया है? On October 2, on the occasion of 150 birth anniversary of Mahatma Gandhi, the state, the Chhattisgarh State Election Commission has directed which of the following program to be organized in all gram panchayats of the state? इसका सही आंसर है जागब वोटर। ये नाम याद रखना है, ये कार्यक्रम है जिसको छत्तीसगढ़ राज्य निर्वाचन आयोग ने इस कार्यक्रम को आयोजन करने के निर्देश दिए हैं। 2 अक्टूबर मतलब आज के दिन ये जो कार्यक्रम है ये सभी ग्राम पंचायत में, छत्तीसगढ़ के सभी ग्राम पंचायत में जागब वोटर नामक कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा। इसका उद्देश्य देखते हैं, महात्मा गांधी की 150वीं जयंती के अवसर पर 2 अक्टूबर को राज्य की सभी ग्राम पंचायतों में जागब वोटर कार्यक्रम जागब वोटर कार्यक्रम के तहत शपथ का आयोजन करने के निर्देश दिए गए हैं। इसका उद्देश्य मतदाताओं को मतदान के अधिकार के उपयोग के लिए प्रोत्साहित करना है। इसका उद्देश्य याद रखिए। 150वीं जयंती के अवसर पर ये हमारे जो राज्य निर्वाचन आयोग है उन्होंने ये कार्यक्रम जागब वोटर कार्यक्रम को आयोजन करने के निर्देश दिए हैं, ये याद रखिए आपको, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, राज्य शासन द्वारा, छत्तीसगढ़ राज्य शासन द्वारा पुलिस विभाग के निरीक्षकों, निरीक्षकों और उप निरीक्षकों के लिए निम्न में से कौन सी योजना शुरू की गई है? Which of the following schemes has been launched by the state government for inspector and sub inspector of the police department of Chhattisgarh? तो इसका सही आंसर है वो है, अ, सुपर 150 योजना। सुपर 150 योजना। तो राज्य शासन द्वारा पुलिस विभाग के लिए या पुलिस के निरीक्षकों, इंस्पेक्टर एंड सब इंस्पेक्टर के लिए एक योजना लेके आ रहा है जिसका नाम है सुपर 150 पुरस्कार योजना या सुपर 150 अवार्ड स्कीम। इस स्कीम के तहत क्या किया जाएगा मैं आपको बता देता हूं। राज्य शासन द्वारा पुलिस विभाग के इंस्पेक्टर और सब इंस्पेक्टर के लिए सुपर 150 पुरस्कार योजना शुरू की गई है। इस योजना के तहत प्रदेश के मैदानी एवं नक्सली प्रभावित क्षेत्रों में, ये दो वर्ड याद रखिए, एक मैदानी और दूसरा नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए 150 निरीक्षकों और उप निरीक्षकों को जनवरी 2020 में पुरस्कृत किया जाएगा। मैदानी मतलब ऐसे इलाके जहां जो नक्सली प्रभावित क्षेत्र नहीं है, और नक्सल प्रभावित क्षेत्र जो नक्सल, नक्सली इलाकों, नक्सली क्षेत्रों से वो प्रभाव है, ये दो टर्म है। तो सुपर 150 योजना के तहत नक्सल प्रभावित बस्तर रेंज के 7 जिले सहित राजनांदगांव जिले में कार्यरत 100 इंस्पेक्टर और सब इंस्पेक्टर को उत्कृष्ट कार्य के लिए पुरस्कार दिया जाएगा। 150 टोटल है, जिसमें से 100 जो है वो नक्सली क्षेत्रों के लिए इंस्पेक्टर और सब इंस्पेक्टर के लिए, और जो बचे 50 वो, अ, जो नक्सली क्षेत्र से में नहीं आते उन जिले के इंस्पेक्टर और सब इंस्पेक्टर को पुरस्कार दिया जाएगा। ये याद रखना है। कब दिया जाएगा? 2020 में, जब प्रदेश की राजधानी में होने वाली पुलिस के वार्षिक कार्यक्रम में यह पुरस्कार को दिया जाएगा। ये याद रखिए, योजना का नाम याद रखिए, सुपर 150 पुरस्कार योजना। आगे बढ़ते हैं। आज का क्वेश्चन है, ये स्पोर्ट्स से है, छत्तीसगढ़ के स्पोर्ट्स से। रायपुर के श्रीमन झा ने स्विट्जरलैंड में आयोजित स्विफ्ट पैरा आर्म रेसलिंग में निम्न में से कौन सा पदक जीत लिया है? स्वर्ण है, रजत है, कांस्य है। Which of the following medal has been won by Shriman Jha of Raipur at swept para arm wrestling held in Switzerland? इसका आंसर है सिल्वर। उन्हें रजत पदक मिला है इस, अ, स्पोर्ट्स में।
तो आपको स्क्रीन में दिखाया जा रहा है, श्रीमंत ने आर्म रेसलिंग में स्विट्जरलैंड में जीता रजत। रायपुर जिंदल स्टील में कार्यरत रायपुर के श्रीमंत झा ने स्विट्जरलैंड में आयोजित Swift para arm wrestling championship के एक सॉरी अस्सी किलोग्राम वजन वर्ग में रजत पदक जीत लिया है। इस स्पर्धा के सेमीफाइनल में उन्होंने जर्मनी के मन हाउ को शिकस्त देकर फाइनल में जगह बनाई थी। ये याद रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में निम्न में से किसे All India Fitness and Body Builder Builders Federation का महासचिव बनाया गया है? Recently who among the following has been made the general secretary of All India Fitness and Body Builder Federation? Option आपके सामने है, मैं आंसर बता देता हूं, इसका सही आंसर है संजय शर्मा। इनका नाम याद रखिए, संजय शर्मा को All India Fitness and Body Builder Builders Federation का महासचिव बनाया गया है। इनका नाम आपको याद रखना है। तो ऑल इंडिया फेडरेशन के महासचिव बने संजीव संजय। राजधानी रायपुर में फेडरेशन का body builders and fitness championship आयोजन के दौरान फेडरेशन की वार्षिक आम सभा हुई। इसमें आगामी 2023 तक पदाधिकारियों की सर्वसम्मति से चयन किया गया। इसमें छत्तीसगढ़ से रायपुर के संजय शर्मा को Indian fitness and body builder federation का महासचिव बनाया गया है। ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो चलिए पीएससी टॉनिक देखते हैं। आपको पीएससी के लिए डेली टॉनिक लेना है। तो पहला देखते हैं, राष्ट्र गांधी जयंती पर छत्तीसगढ़ में पांच नई योजनाओं की शुरुआत की गई। वो कौन से पांच नई योजनाओं हैं, इसके नाम आपको याद रखना है। डेट याद रखिए 2 अक्टूबर 2019। एग्जाम में बनता है छत्तीसगढ़ पीएससी में कि निम्न में से योजना कब लॉन्च किया गया, तो 2 अक्टूबर 2019। पांच योजना है जिसके बारे में पिछले दो दिन से बता रहा हूं आपको। मुख्यमंत्री सुपोषण अभियान, मुख्यमंत्री हाट बाजार क्लिनिक योजना, मुख्यमंत्री शहरी स्लम स्वास्थ्य योजना, यूनिवर्सल पीडीएस स्कीम योजना और मुख्यमंत्री वार्ड कार्यालय योजना। इन योजनाओं का शुभारंभ किया गया है पांच दो अक्टूबर दो अक्टूबर 2019। इसके बारे में डिटेल में हम पढ़ेंगे आगे। और अक्षय मुंगेली, हारेगा टीबी जीतेगा मुंगेली, ये स्लोगन भी आप याद रखिए। 2 अक्टूबर 2019 को राष्ट्र राष्ट्रपिता महात्मा जी, गांधी जी के 150वीं जयंती के उपलक्ष्य में जिला स्तर के दलों द्वारा सत्यापित जिले मुंगेली के 150 गांव टीबी रोग से मुक्त की ओर अग्रसर। देखते हैं इसके बारे में एक रिपोर्ट है। महात्मा गांधी की 150वीं जयंती दो हज़ार अक्टूबर, सॉरी, जयंती 2 अक्टूबर को मुंगेली जिले के 150 गांवों को टीबी मुक्त गांव घोषित किया जाएगा। मतलब आज मुंगेली जिले के 150 गांवों को टीबी मुक्त घोषित किया जाएगा। स्वास्थ्य विभाग के जिला स्तरीय दल द्वारा जनवरी 2018 से सितंबर 2019 तक मुंगेली जिले के लोरमी, मुंगेली और पथरिया विकासखंड के करीब एक सौ गांवों में टीबी बीमारी की जांच कराई गई थी, जिसमें से 150 गांव को टीबी मुक्त किया गया है। जिले के शेष चार फोर एटी नाइन गांवों को जिला स्तर पर चलाए जा रहे अक्षय मुंगेली कार्यक्रम, ये कार्यक्रम का नाम याद रखिए, अक्षय, छह मतलब टीबी, अक्षय मुंगेली कार्यक्रम के तहत वर्ष 2023 तक मुंगेली जिले को शत प्रतिशत टीबी से मुक्त करने का लक्ष्य भी रखा गया है। ये कार्यक्रम याद रखिए आप, अक्षय मुंगेली कार्यक्रम, जिसके तहत 150 गांवों को टीबी से मुक्त किया गया है, ये याद रखना है। अगला जो टॉनिक है वो है डाक टिकट प्रदर्शन प्रदर्शनी रायपेक्स 2019। इसके बारे में थोड़ा देखते हैं। जिला प्रशासन के सहयोग से भारतीय डाक विभाग द्वारा राजधानी रायपुर में तीन दिवसीय जिला स्तरीय डाक टिकट प्रदर्शनी आ, किया गया था। जो यह प्रदर्शनी राष्ट्रपति महात्मा गांधी की 150वीं जयंती के उपलक्ष्य में नलघर चौक के पास प्रोफेसर जे एन पांडे शासकीय बहुउद्देशीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय में लगाई गई थी। ये आपको स्क्रीन में दिखाई दे रहा है डाक टिकट प्रदर्शनी। इसमें गांधी जी से रिलेटेड बहुत कुछ फैक्ट्स यहाँ पर डाला गया था। इसका नाम रखा था रायपेक्स 2019। ये एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है, रायपेक्स 2019 का आयोजन कहाँ किया गया था? बिलासपुर, रायपुर, मुंगेली और एक कोई जिले का नाम और हो सकता है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? रायपुर। आगे बढ़ते हैं। युवा उत्सव, छत्तीसगढ़ में युवा उत्सव का आयोजन किया जाने वाला है 15 से 14 जनवरी तक। तो ये भी आपको याद रखना है, युवा उत्सव, इसका नाम याद रखना है। और एक ये है राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव, इसके बारे में मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, तो इसको पीएससी टॉनिक में आपको याद रखना है। साइंस कॉलेज मैदान में 27, 28, 29 दिसंबर को इसका आयोजन किया जाएगा। मैंने इस बारे में आपसे चर्चा कर चुका हूं। आगे बढ़ता हूं। तो आज महात्मा गांधी का 150वीं जयंती है, तो उनके हम कुछ आंदोलन के नाम आज याद रखेंगे। चंपारण आंदोलन ये महात्मा गांधी द्वारा चलाया गया सन 1917-18 में पहला सत्याग्रह था। एग्जाम में बन, क्वेश्चन बनता है कि महात्मा गांधी द्वारा चलाया गया पहला सत्याग्रह कौन सा है, तो चंपारण सत्याग्रह, ये याद रखना है आपको, ठीक है, इसका नाम याद रखना है। दूसरा असहयोग आंदोलन, ये भी बहुत इससे क्वेश्चन बनते हैं। नमक सत्याग्रह, इसका नाम याद रखना है। भारत छोड़ो आंदोलन, ये भी आपको याद रखना है। आज का जो नव भारत का न्यूज़पेपर है रायपुर एडिशन, ये आपको पढ़ना चाहिए। रायपुर एडिशन का आपको ऑनलाइन में मिल जाएगा, आप नेट में जाइए, नव भारत प्रेस में आप सर्च करिए, आपको रायपुर एडिशन पढ़िए। छत्तीसगढ़ के महात्मा गांधी से बहुत सारे फैक्ट्स उसमें आज के पेपर में मुझे दिखाई दिए हैं, आप उसे जरूर पढ़िएगा। तो आज का छत्तीसगढ़ डाइजेस्ट हम देखते हैं।
उन्नीस सौ बीस में गांधी जी का प्रथम छत्तीसगढ़ आगमन हुआ था। ये क्वेश्चन एग्जाम में बना हुआ है, इसे आप रख, याद रखिए। 20 दिसंबर दो हजार, बीस दिसंबर उन्नीस सौ बीस, बीस दिसंबर 1920 को गांधी जी का छत्तीसगढ़ में प्रथम आगमन हुआ था। उनके साथ इसमें छत्तीसगढ़ में मौल-, मौलाना शौकत अली भी छत्तीसगढ़ में आए थे। महात्मा गांधी के साथ मौलाना शौकत अली भी छत्तीसगढ़ आए थे रायपुर में, ठीक है। तो 20 दिसंबर को महात्मा गांधी रायपुर में आए थे, ठीक है। और उसके बाद 21 दिसंबर 1920 को वो धमतरी पहुंचे थे, जहां पर उन्होंने एक जनसभा को, अ, संबोधित किया था। तो महात्मा गांधी का 1920 में, अ, छत्तीसगढ़ आने का जो उद्देश्य था वो था 1920 का कंडेल नहर सत्याग्रह। इसके बारे में आपने अवश्य रूप से पढ़ा ही होगा। इसके बारे में और कारण ये था कि नहर के पानी का उपयोग करने के कारण था ये जो कंडेल नहर सत्याग्रह था। इस सत्याग्रह की वजह से पंडित सुंदरलाल शर्मा, अ, ने छत-, महात्मा गांधी को आग्रह कहा किया था कि आप छत्तीसगढ़ आइए। तब इस सिलसिले में महात्मा गांधी जी 20 दिसंबर को रायपुर आए थे, ठीक है, ये याद रखना है, ठीक है। और महात्मा गांधी के आगमन के पूर्व ही जो ये सिंचाई कर लगाया गया था वो वापस ले लिया गया था, इसके बारे में आपने पढ़ा ही होगा। आगे देखते हैं, फिर गांधी जी का द्वितीय आगमन कब हुआ था? तो वो 22 नवंबर को 1933, 22 नवंबर 1933 में छत्तीसगढ़ का दू-, अ, महात्मा गांधी जी का छत्तीसगढ़ में दूसरा आगमन या द्वितीय आगमन हुआ था। उस समय छत्तीसगढ़, अ, गांधी जी के साथ कौन आए थे? मीराबेन ठक्कर बापा एवं महादेव देसाई, देसाई, महादेव देसाई भी महात्मा गांधी के साथ छत्तीसगढ़ आए थे। तो ये आपको याद रखना है, इतना आपको याद रखना है। आज का प्रश्न है, आज आपका इसका क्वेश्चन, ये आपके लिए क्वेश्चन है, इसको आंसर कमेंट के माध्यम से आपको मुझे बताना है। तो आज का प्रश्न है, who among the following is considered the first individual satyagrahi of Chhattisgarh? Chhattisgarh के प्रथम व्यक्तिगत सत्याग्रही निम्न में से कौन माने जाते हैं? आंसर कमेंट करके बताइए। Thank you.